हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल में। मैं हूं advocate sunny sharma. दोस्तों, आज की इस वीडियो में बहुत ही इंपॉर्टेंट बात करने वाला हूं। ये बात section 376 ऑफ IPC और मैट्रिमोनियल विवादों से रिलेटेड है। एक पत्नी भी अपने पति पर 376 कर सकती है, कैसे कर सकती है, बचने के लिए हम लोग क्या करते हैं, क्या कॉन्सिक्वेंस होते हैं, उन सभी लोगों के लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होगा जो कि 376 IPC से गुजर रहे हैं या फिर जिनकी शादी हो चुकी है और शादी होने के बाद भी उनके वाइफ जो है वो उनके ऊपर 376 IPC को दर्ज करा देती है, कराने का प्रयास करती है। तो ऐसे मामलों में बहुत से मामले ऐसे आ चुके हैं जहां पे मैरिड कपल के बीच में भी 376 IPC चल रहा है। ऐसा कैसे होता है, क्यों होता है, सब कुछ आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। और सभी लोग जो कि एज ए हस्बैंड वाइफ रह रहे हैं या फिर जिनका 376 जैसा मामला चल रहा है या Girlfriend बॉयफ्रेंड है, सभी लोगों के लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगी। ध्यान से इस वीडियो को समझेगा। देखिए दोस्तों, हमारे पास 376 IPC में जितने भी मामले आते हैं उनमें अधिकतर वो होते हैं जिनमें लड़का गवर्नमेंट जॉब में होता है। और ये एक कॉमन चीज़ है, लड़का नेवी में होगा, आर्मी में होगा, अधिकतर डिफेंस में होगा और या बाकी किसी अच्छी गवर्नमेंट जॉब में होगा, उसके ऊपर 376 IPC का आरोप लगता है। और ऐसा नहीं है कि वो भी निर्दोष होता है, वो अपनी मर्जी से उस लड़की के साथ रिलेशनशिप में रहा होता है, लेकिन ड्यू टू एनी रीजन उनकी शादी नहीं हो पाई। और लड़के का कहना होता है कि शादी की कभी बात ही नहीं हुई थी, हम फ्रेंडशिप में थे, आपस में रह रहे थे, लिव इन में रह रहे थे या जैसे भी, लेकिन हमारे बीच में शादी का कोई कॉन्टैक्ट ऐसा था नहीं कि हम लोग शादी करेंगे। लेकिन आज वो लड़की कह रही है कि आप मुझसे शादी करो वरना मैं 376 IPC में आपके ऊपर मुकदमा दर्ज कर दूंगी। अब ऐसे मामले में अधिकतर क्या होता है, लड़का घबरा जाता है क्योंकि उसकी गवर्नमेंट जॉब होती है और वो नहीं चाहता किसी भी तरह से गवर्नमेंट जॉब जाए। तो ऐसे मामले में जो लड़का होता है थाने पर जब बुलाया जाता है तो थाने वाले कहते हैं भैया तो तू इससे शादी कर ले, और यदि शादी नहीं करता तो फिर हम मुकदमा दर्ज करते हैं, उसको फेस करना आप आगे। तो लड़का ऐसे में अधिकतर यही करता है कि वो उससे शादी कर लेता है 376 से बचने के लिए, और थाने में दोनों की शादी हो जाती है। उसके बाद दोनों लड़का लड़की साथ में रहने लगते हैं। अब वो लड़का लड़की बन गए पति पत्नी। अब साथ में रहे साथ में रहे, एक महीना हुआ, ऐसे भी कई केस है, महीने भर बाद 15 दिन बाद लड़का कांटेक्ट करता है किसी वकील साहब से कि साहब ऐसा है, आ, मेरी वाइफ ऐसे ऐसे हमारा हुआ था और ऐसे ऐसे शादी हो गई थी, अभी मैं उसके साथ नहीं रह सकता हूँ क्योंकि मुझे बहुत परेशान कर रही है, बहुत टॉर्चर कर रही है, आ, जान देने की धमकी देती है, अब मैं क्या करूँ, मैं तो बहुत परेशान हो गया हूँ, मैं इससे अलग होना चाहता हूँ। अब दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि हिंदू मैरिज एक्ट के अंतर्गत एक साल का समय दिया गया है कि एक साल के बाद ही आप डाइवोर्स ले सकते हैं, लेकिन कुछ विशेष परिस्थितियों में आप उससे पहले भी एक पिटीशन कोर्ट में under section 14 of Hindu marriage act में लगा सकते हैं। यदि कोर्ट उचित समझती है तो आपको परमिशन दी जा सकती है, वरना नहीं दी जाती है। अब लड़का समझता है कि हम उस पिटीशन के अंतर्गत जो है एक पिटीशन फाइल कर देते हैं, लेकिन जल्दबाजी दिखा देता है इसमें, यानी 3 महीने भी आपकी शादी को नहीं हुए और आप वो पिटीशन लगा दे रहे हैं डाइवोर्स के लिए।
अब इसका कॉन्सिक्वेंस ये होता है कि वो लड़की दोबारा से उसी थाने में जाती है और कहती है कि इस लड़के ने मुझे धोखा दिया है, मैंने इस पे 376 IPC में मुकदमा दर्ज करना चाहता और इसने उस मुकदमे से बचने के लिए मुझसे शादी कर ली और अभी शादी हुए केवल एक महीना ही हुआ है और उसने ये पिटीशन कोर्ट में लगा दी है। इसका सीधा सा मतलब है कि इसकी इंटेंशन गलत थी, इसने केवल 376 IPC से खुद को बचाने के लिए ये स्टेप लिया था, लिहाजा इस पर 376 IPC दोबारा लगाई जानी चाहिए। ऐसे कई मामले हैं जहां पर ऐसी एप्लीकेशन दी गई और ऐसे एप्लीकेशन के बेस पे दोबारा से 376 उस पर इंपोज कर दी गई, क्योंकि लड़की कहती है शादी तो अभी हुई है तो मेरा शारीरिक शोषण काफ़ी पहले से कर रहा है। तो ऐसे में आप पति हैं उसके बावजूद भी आप पे 376 IPC लग जाती है। तो जो भी लोग ये गलती कर रहे हैं ना, जो समझते हैं कि भाई हमने शादी कर ली है अब शादी के 15 दिन के बाद ही उसे छोड़ देंगे, महीने भर बाद छोड़ देंगे, तो ऐसा नहीं है भाई। अगर आपने शादी कर ली है तो सबसे पहले तो आप इस शादी का रजिस्ट्रेशन कराओ ताकि आपकी लीगल वाइफ वो बन जाए। उसके बाद कुछ समय आप उनके साथ में रहो, देखो कि आपका परिवार चल पाता है या नहीं चल पाता, कम से कम साल भर तो आप साथ में रहो। उसके बाद अगर आपको लगता है कि आप दोनों की नहीं बन रही, नहीं पटरी खाएगी, जीवन नहीं चल सकता है, तो फिर आप आगे लीगल रेमेडी अपनाओ। लेकिन अगर आप ऐसा सोचते हैं कि बस मैं वहाँ से तो बच गया थाने से, अब फटाफट मैं महीने भर के अंदर इसको डाइवोर्स दे करके छोड़ दूंगा, तो ऐसा नहीं होगा, क्योंकि आज के समय पे पुलिस ये सारी चीज़ें समझती है और यदि आप ऐसा कर रहे हैं तो बावजूद इसके कि आपकी शादी हो चुकी है, उसके बाद भी आप पे 376 IPC कायम कर दिया जाएगा और वापस उसी परिस्थिति में आ जाएंगे जिस परिस्थिति से बचने के लिए आपने शादी की थी। तो उम्मीद करता हूँ आपको पूरी बात मेरी समझ में आ गई होगी मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। या तो आप 376 को फाइट कर लें शुरुआत में ही, और यदि आप शादी करते हैं इस वजह से कि 376 ना लगे, तो फिर कम से कम उस लड़की के साथ कुछ समय निभाएं, कुछ समय गुजारें और देखें कि आप लोगों का कैसा बनता है आपस में। उसके बाद फिर लीगल रास्ते तो दोनों ही पार्टीज के लिए खुले रहते हैं, लेकिन इतना जल्दी नहीं, इतना जल्दी करेंगे तो आपकी बैड इंटेंशन सीधा सीधा पुलिस को, कोर्ट को, सबको पता चलती है। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको सारी चीज़ समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट वीडियो में नई लीगल जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूँ। तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.